नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr.k.s.chougule और हमारे चैनल Doctor Consult में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pulmonary embolism इसके बारे में। तो pulmonary embolism को शॉर्ट में पीई ऐसे भी कहा जाता है। सबसे पहली बात कि हमारे बॉडी में जो लंग्स होते हैं या फिर जो फेफड़े होते हैं, उस फेफड़ों में खून को कैरी करने वाली या फिर ब्लड को कैरी करने वाले कुछ ब्लड वेसल्स होते हैं, कुछ आर्टरीज होते हैं। वो आर्टरीज, एक आर्टरी या फिर एक से भी ज़्यादा आर्टरीज खून के थक्कों के वजह से या फिर ब्लड क्लॉट के वजह से ब्लॉक हो जाते हैं, उनके अंदर ब्लॉकेज आ जाता है। इसी को हम pulmonary embolism ऐसे बोलते हैं। तो pulmonary embolism को पैदा करने वाले जो ब्लड क्लॉट्स होते हैं वो हमारे बॉडी के किसी अदर पार्ट से भी ट्रैवल करके खून के माध्यम से या फिर सर्कुलेशन के थ्रू लंग्स तक आ सकते हैं। जैसे कि अगर कोई क्लॉट हमारे पैर के अंदर है तो वो भी खून के थ्रू ट्रैवल करके हमारे लंग्स के अंदर आके लंग्स के अंदर pulmonary embolism को पैदा कर सकता है। इसके बाद हम बात करेंगे कि pulmonary embolism होने के कारण क्या-क्या होते हैं इसके बारे में। सबसे बेसिक कारण तो यही होता है कि ब्लड क्लॉट का खून के नसों के अंदर फंस जाना, यही मेन रीज़न है जिसके वजह से किसी भी पेशेंट में pulmonary embolism की बीमारी पैदा होती है। तो इस तरह से जो हमारे लंग्स के ब्लड वेसल्स के अंदर जो ब्लॉकेज बन जाता है वो ब्लॉकेज हर बार ज़रूरी नहीं कि ब्लड क्लॉट की वजह से ही हो। ब्लड क्लॉट के साथ साथ उस पेशेंट में अगर कोई ट्यूमर है तो उस ट्यूमर का एक छोटा सा पार्ट आकर के भी उस ब्लड वेसल में आकर के ब्लॉकेज पैदा कर सकता है। तो ट्यूमर का कोई पार्ट ब्लॉकेज पैदा कर सकता है। इसके साथ साथ ब्लड क्लॉट है वो भी ब्लॉकेज पैदा कर सकता है। इसी तरह का ब्लॉकेज एयर बबल्स की वजह से भी हो सकता है, या फिर अगर किसी पेशेंट में मान लो कि किसी लॉन्ग बोन के अंदर फ्रैक्चर हो चुका है तो उस लॉन्ग बोन के अंदर फ्रैक्चर होने की वजह से जो उसके अंदर फैट होता है उस फैट के वजह से भी एक क्लॉट फॉर्म हो जाता है और वही क्लॉट हमारे बॉडी के अंदर खून के थ्रू ट्रैवल करके लंग्स में पहुंचता है और वहाँ पे ब्लड क्लॉट की वजह से उस लंग्स के अंदर होने वाली एक या एक से ज़्यादा आर्टरीज ब्लॉकेज हो सकती है, उसके अंदर ब्लॉकेज आ सकता है। तो ये सब कारण हैं जिनके वजह से जिनके वजह से किसी भी पेशेंट में pulmonary embolism की बीमारी हो सकती है। तो इसके बाद हम बात करेंगे कि किन पेशेंट्स में pulmonary embolism होने का खतरा सबसे ज़्यादा होता है इसके बारे में। अगर हम रिसेंट बात करें तो कोविड नाइन्टीन की बीमारी आई थी, तो कोविड नाइन्टीन जिस पेशेंट में हुआ होता है उस पेशेंट में इस तरह से pulmonary embolism होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। इसके साथ साथ अगर कोई हार्ट का पेशेंट है जिसको पहले से दिल से भी दिल की बीमारी है उसमें भी इस तरह से pulmonary embolism हो सकता है। इसके बाद अगर किसी पेशेंट में सर्जरी हुई है, कोई मेजर सर्जरी हुई है, या फिर किसी पेशेंट को कैंसर है, या फिर किसी पेशेंट के अंदर ब्लड के क्लॉटिंग को अफेक्ट करने वाली कोई बीमारी है, तो फिर उस पेशेंट में भी इस तरह से pulmonary embolism होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अगर कोई पेशेंट काफ़ी ज़्यादा लंबे समय से बेड रेस्ट ले रहा है, या फिर अगर कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा लंबे समय तक ट्रैवलिंग की वजह से एक ही जगह पे सिटिंग पोस्चर में बैठा रहता है, तो फिर उस कंडीशन में उस पेशेंट में भी ब्लड क्लॉट बनने के और उसके वजह से आगे जा कर के pulmonary embolism होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसके साथ साथ प्रेगनेंसी होना या फिर वो पेशेंट बहुत ज़्यादा ओबेज होना, उसके उसके बॉडी के अंदर ओबेसिटी होना, ये भी कुछ कारण है जिसकी वजह से उस पेशेंट में pulmonary embolism हो सकता है। खास करके जो पेशेंट स्मोकिंग करते हैं उनके अंदर इस तरह से pulmonary embolism होने का खतरा तो काफ़ी ज़्यादा बाकी पेशेंट्स के मुकाबले और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। इसके बाद हम बात करेंगे कि उस पेशेंट में पल्मोनरी pulmonary embolism होने के बाद क्या क्या लक्षण आते हैं, क्या क्या साइंस और सिम्टम्स होते हैं इसके बारे में। सबसे पहली बात तो किसी भी पेशेंट में pulmonary embolism होने के बाद उस पेशेंट में सांस फूलने लगती है, उस पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ़ होने लगती है, सीने में दर्द होना, इसके साथ साथ खांसी आना, खांसी के साथ साथ थोड़ा खून निकलना, ये भी लक्षण उस पेशेंट में हो सकते हैं। इसके बाद चक्कर आना, बुखार आना, तेज़ बुखार आना, इसके साथ साथ उस पेशेंट में बहुत ज़्यादा पसीना निकलना या फिर चक्कर आना और सीने में या फिर छाती के अंदर दर्द होना, ये कुछ महत्वपूर्ण लक्षण है जो कि उस पेशेंट में pulmonary embolism होने के बाद दिखाई देते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे डायग्नोसिस के बारे में। तो pulmonary embolism को डायग्नोस करने के लिए क्या क्या चीज़ें, क्या क्या टेस्ट किए जाते हैं उसके बारे में अब हम बात करेंगे। जैसे कि एज यूजुअल इस तरह के पेशेंट में भी सबसे पहले तो क्लिनिकली एग्जामिनेशन करना और मेडिकल हिस्ट्री लेना एक काफ़ी ज़रूरी होता है। इसके बाद हम उस पेशेंट में सीबीसी कर सकते हैं, चेस्ट एक्सरे कर सकते हैं, डी डायमर की टेस्ट कर सकते हैं, इसी के साथ साथ एबीजी करना या फिर आर्टेरियल ब्लड गैस को एनालाइज करना और CT scan of the thorax या फिर थोरेसिक कैविटी का सीटी स्कैन करना, ये सब चीज़ें की जा सकती है। खास करके एबीजी, चेस्ट एक्सरे और डी डाइमर, ये तो काफ़ी गोल्ड स्टैंडर्ड टेस्ट है इस तरह के कंडीशन को डायग्नोस करने के लिए। इसके बाद सीटी पल्मोनरी एंजियोग्राफी करना, वेंटिलेशन परफ्यूजन स्कैन करना या फिर एमआरआई के टेस्ट करना, पल्मोनरी एंजियोग्राम करना, ये कुछ ऐसे टेस्ट है जो कि जो कि उस पेशेंट में हम pulmonary embolism को डायग्नोस करने के लिए कर सकते हैं। और फाइनली अब हम बात करेंगे pulmonary embolism के ट्रीटमेंट या फिर इलाज के बारे में। तो pulmonary embolism जो कि एक ब्लड क्लॉट के बनने के वजह से होने वाली बीमारी है, तो इस बीमारी को ठीक करने के लिए सबसे पहले तो हमें खून को पतला करने वाली दवाई देनी पड़ती है। इसके साथ साथ जो खून के नसों के अंदर ब्लॉकेज बन जाता है उस ब्लॉकेज को या फिर उस क्लॉट को डिसॉल्व करने वाली दवाई भी देनी पड़ती है, जैसे कि हिपेरिन या फिर लो मोलेकुलर वेट हिपेरिन, इस तरह के मेडिकेशन हम इस कंडीशन में दे सकते हैं। कुछ पेशेंट्स में अगर pulmonary embolism की वजह से काफ़ी ज़्यादा सीवियर साइंस और सिम्टम्स आ रहे हैं और ब्लड थिनर्स और क्लॉट डिसॉल्विंग करने वाले मेडिकेशन देने के बाद भी अगर उस पेशेंट में आराम नहीं हो रहा है तो फिर हमें उस पेशेंट में सर्जरी करनी पड़ती है। सबसे पहले तो क्लॉट रिमूवल सर्जरी की जाती है, जिसके लिए थिन फ्लेक्सिबल कैथेटर का इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ साथ जो दूसरी सर्जरी है वो होती है हमारे लंग्स के अंदर जो ब्लड वेसल्स होते हैं उनके अंदर ब्लड फिल्टर को पोजीशन करना, ब्लड फिल्टर को फिक्स करना। और ये ब्लड फिल्टर को पोजीशन करने का काम भी हम एक थिन कैथेटर के सहायता से या फिर थिन कैथेटर के हेल्प से कर सकते हैं। इस तरह से किसी भी pulmonary embolism के पेशेंट में ब्लड थिनर्स या फिर खून को पतला करने वाली दवाई देना, क्लॉट को डिजोल्व करने वाली दवाई देना, ज़रूरत पड़े तो सर्जरी करना, ये सब चीज़ें हॉस्पिटल के अंदर एडमिशन करने, उस पेशेंट को एडमिट करने के बाद की जाती है। ऑन डिस्चार्ज भी उस पेशेंट को काफ़ी लंबे समय तक इस तरह की मेडिकेशन बाय ओरल रूट चालू रखनी पड़ती है। इसके साथ साथ उस पेशेंट को अपने खाने में भी कुछ डाइट रिस्ट्रिक्शन को फॉलो करना पड़ता है। पेशेंट को इस बीमारी से ठीक होने के बाद भी कुछ समय तक लगातार एंटीकोगुलेंट की मेडिकेशंस शुरू रखनी पड़ती है और इसी के साथ साथ टाइमली खुद को चेकअप करवाना पड़ता है, क्योंकि ये एक ऐसी बीमारी है जो एक बार होने के बाद फिर से दोबारा होने के चांसेस होते हैं। तो इसलिए फिर से कोई तकलीफ़ ना हो, इसलिए टाइमली खुद को फॉलोअप के लिए डॉक्टर के पास जाना, टाइमली कुछ टेस्ट करवाना एक काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। So this was in short about the pulmonary embolism. Uh, if you have any doubts, you can always ask me in the comment section. I will try to give the answers, but uh, I cannot uh, give you the surety for the answer, क्योंकि बहुत ज़्यादा कमेंट्स होते हैं और हर एक को तो रिप्लाई नहीं कर सकते हैं। Thanks for watching this video till the end. Thank you very much.